आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which of the following disease is autosomal recessive? यहाँ पे बोला गया है कि तीनों डिजीज में से कौन सा autosomal recessive है। तो बेसिकली autosomal recessive ऐसा डिजीज होता है जो कि विदाउट या फिर जो जर्म सेल्स होते हैं, जर्म सेल्स में ये नहीं पाए जाते हैं। सिर्फ जो ऑटोजोम्स होते हैं यानी जर्म सेल को छोड़ के जो ऑटोजोम्स होते हैं हमारे बॉडी के जो दूसरे सेल्स होते हैं या फिर दूसरे जीन्स होते हैं वहां पे ये अफेक्ट करते हैं। और recessive का मतलब होता है कि ये क्या होते हैं कि ये एक्सप्रेसिव नहीं होते हैं, ये तभी एक्सप्रेस करते हैं जब दोनों एलील्स जो होता है वो recessive होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे स्मॉल ए और कैपिटल ए है तो कैपिटल ए डोमिनेंट हो जाता है और इसी वजह से ये ट्रेट जो है वो नहीं दिखता है। लेकिन जब ये स्मॉल ए स्मॉल ए रहता है तो ये ट्रेट जो है वो क्या होता है कि एक्सपोज हो जाता है। तो इसी हिसाब से देखते हैं कि कौन सा क्या है। तो फर्स्ट है यहाँ पे फिनाइल कीटोन्यूरिया। और फिनाइल कीटोन्यूरिया का अगर बात करें तो ये बेसिकली autosomal recessive disease है। इसमें क्या होता है कि फिनाइल एलानिन जो है ये हमारे बॉडी में एक्सेस अमाउंट में क्या होते हैं कि एक्युमुलेट होते हैं और ये एक्युमुलेट होने की वजह से हमारा बॉडी का जो सिस्टम होता है वो हिल जाता है। वही नेक्स्ट है जो कि यहाँ पे हेमोफीलिया बोला गया है। और हेमोफीलिया एक ऐसा डिजीज है जो कि बेसिकली एक्स लिंक्ड होता है और ये एक्स लिंक recessive होते हैं क्योंकि ये पास ऑन होते हैं थ्रू द जर्म सेल्स यानी सेक्स सेल्स के द्वारा ये पास ऑन होते हैं। नेक्स्ट है जो कि सिकल सेल एनीमिया होता है। और सिकल सेल एनीमिया एक ऐसा डिजीज है जहां पे ब्लड जो है वो क्या करते हैं कि ग्लूटामिक एसिड से या फिर हम कह सकते हैं जो यहाँ पे चेन होता है ग्लूटामिक एसिड का वो चेंज हो जाता है ड्यू टू म्यूटेशन और फॉर्म करते हैं वेलिन। और ये वेलिन प्रोड्यूस होने के वजह से जो यहाँ पे प्रॉपर आरबीसीज होते हैं वो चेंज होके सिकल लाइक स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाते हैं और ये भी एक autosomal recessive ट्रेट है। तो इसी हिसाब से हम कह सकते हैं कि सिकल सेल और फिनाइल कीटोन्यूरिया ये दोनों ही यहाँ पे autosomal recessive है और इसीलिए हम लोग लास्ट ऑप्शन बोथ ए और सी को ही यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।